दोस्तों, अगर आप railway exam, NTPC plus group D exam की तैयारी कर रहे हैं तो ये स्पेशल बुक ये आपके लिए है। और स्पेशल क्यों है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ। इसमें फुल सिलेबस वाइज जो है कंटेंट पूरा कवर किया गया है। इसमें 4000 प्लस क्वेश्चन आंसर आपको मिलते हैं, वन लाइनर क्वेश्चन मिलेंगे, साथ में आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिलेंगे। इसमें सोल्यूशन के साथ दिया गया, ट्रिक के साथ। सबसे बड़ी बात दोस्तों, इसमें आपको फ्री मॉक टेस्ट दिया गया, ट्वेंटी से टेस्ट इसमें दिया गया है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी पिछले वर्षों में जो पूछे गए रेलवे एग्जाम में, वो भी इसमें शामिल किया गया है। और दोस्तों, इसमें खास ये है कि मात्र थर्टी फाइव रुपीज़ की बुक है। ये ऑफर चल रहा है कुछ दिनों के लिए। आप हमारे सब्सक्राइबर हैं, Online Study Point subscriber के लिए बुक वैसे सिक्सटी रुपीज़ की थी, लेकिन आपके लिए थर्टी फाइव रुपीज़ की है। थर्टी फाइव रुपीज़ में इतना अच्छा कंटेंट दोस्तों आपको कोई प्रोवाइड नहीं करेगा, इसलिए आप इस बुक को ज़रूर परचेज़ कर लें। परचेज़ कैसे करेंगे, इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। और ये बुक आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगी, तो आपको जो भी लैंग्वेज रहे वो आप देख सकते हैं। हिंदी प्लस इंग्लिश में काफ़ी अच्छी बुक है, कम प्राइस में आपको इतना अच्छा कंटेंट मिल रहा है, आप ज़रूर परचेज कर लें। किसी तरह क्वेरी है आपको तो उस, आपको इसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर भी मिल जाएगा, उस नंबर पे भी आप कॉल करके क्वेरीज को अपना पूछ सकते हैं, ठीक है। Good morning friends, welcome to online study point. आज है 18 मार्च और शुरू करते हैं आज करेन्ट अफेयर्स। फर्स्ट क्वेश्चन है, मार्च 2019 में उज्बेकिस्तान गणराज्य में भारत का राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों, उज्बेकिस्तान में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है संतोष झा को, ठीक है। देखिए, आपको बता दें कि I F S उन्नीस सौ तिरानवे बैच के हैं, ठीक है। इनको वर्तमान में भारतीय दूतावास वाशिंगटन में वाशिंगटन में मिशन के उप प्रमुख को उज्बेकिस्तान गणराज्य में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है, ठीक है। देखिए, उज्बेकिस्तान की कैपिटल क्या है? ताशकंद है, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछ लेता है, उज्बेकिस्तान की कैपिटल है ताशकंद। और बात करें अगर प्रेसिडेंट की तो वो हैं शौकत मिर्जियोयेव, प्राइम मिनिस्टर हैं अब्दुल्ला अरीपोव, ठीक है। तो ये देखिएगा आप, इतने फैक्ट याद रखिएगा। उज्बेकिस्तान में नया राजदूत नियुक्त किया गया है संतोष झा को, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन सेकंड है हमारा, मई 2019 में बजाज फिनसर्व के अध्यक्ष और गैर कार्यकारी निदेशक का पद कौन छोड़ेगा? राहुल बजाज, ठीक है, ऑप्शन सी। ये 16 मई को बजाज फिनसर्व के अध्यक्ष और गैर कार्यकारी निदेशक का पद छोड़ देंगे। देखिए, बजाज ग्रुप के बारे में आपको बता दें, बजाज ऑटो लिमिटेड ग्लोबल जो है टू व्हीलर और ये थ्री व्हीलर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, इंडिया की है, ठीक है। और बता दें दोस्तों कि इसका हेडक्वार्टर है बजाज का, वो है पुणे में, इंडिया में, महाराष्ट्र में। फाउंडर कौन थे इसके बजाज कंपनी के? जमुना लाल, जमुना लाल बजाज, ठीक है, जमुना लाल बजाज थे।
कब हुई थी इसकी स्थापना, इस कंपनी की? इसकी स्थापना हुई थी 29 नवंबर 1945 में, ठीक है। तो ये फैक्ट पूछे जा सकते हैं आपसे एग्जाम में बजाज से रिलेटेड। तो बजाज फिनसर्व के अध्यक्ष और गैर कार्यकारी निदेशक का पद कौन छोड़ेगा? राहुल बजाज, ठीक है। और चेयरमैन जो राहुल बजाज थे, और आपको बता दें सीईओ कौन है? राजीव बजाज हैं, सीईओ, ठीक है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए, वीडियो अगर आपको ये अच्छा लगता हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करें दोस्तों, आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है, हौसला बढ़ाता है। प्लीज़ वीडियो लाइक करें और शेयर करें सभी दोस्तों के साथ। क्वेश्चन थर्ड है हमारा, दिल्ली कैपिटल द्वारा इंडियन प्रीमियर लीग के आगामी संस्करण के लिए किसे सलाहकार नियुक्त किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सौरभ गांगुली को, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, दिल्ली कैपिटल ने सौरभ गांगुली को इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल के आगामी संस्करण के लिए सलाहकार नियुक्त किया गया, एडवाइजर नियुक्त किया, ठीक है, सौरभ गांगुली को। देखिए आईपीएल जो है ये प्रोफेशनल 2020 क्रिकेट लीग है। ये आपको बता दें दोस्तों कि इसकी शुरुआत हुई थी 2008 में, फर्स्ट एडिशन इसका 2008 में हुआ था। आपको बता दें कि जो इसमें करंट चैंपियन है last time Chennai super king है, और सबसे ज़्यादा बार भी जो टाइटल जीती है वो चेन्नई सुपर किंग ही जीती है, ठीक है। और मुंबई इंडियंस भी तीन तीन बार जो है दोनों लोग जीते हैं, ठीक है, चेन्नई सुपर किंग और मुंबई इंडियंस, ठीक है। और सबसे ज़्यादा जो रन बनाया है आईपीएल में सुरेश रैना ने बनाया है चार हज़ार नौ सौ पचासी रन, ठीक है। तो आईपीएल के बारे में जानिए, इंडियन प्रीमियर लीग को दिल्ली कैपिटल्स का सलाहकार नियुक्त किया गया है सौरभ गांगुली को। क्वेश्चन फोर्थ हमारा, किस राज्य ने ट्रांसजेंडर संजना सिंह को सामाजिक न्याय एवं विकलांग जन कल्याण के निदेशक का निजी सचिव नियुक्त किया गया है? तो एमपी में, मध्य प्रदेश में, ठीक है। देखिए दोस्तों, मध्य प्रदेश राज्य में पहली बार किसी ट्रांसजेंडर सरकारी अधिकारी की नियुक्ति की गई है। आपको बता दें संजना सिंह हाल ही में सामाजिक न्याय एवं विकलांगजन कल्याण निदेशक की निजी सचिव नियुक्त हुई हैं। इसके अलावा अपनी वर्तमान नियुक्ति से पहले वो संजना जिला विधिक सेवा न्यायाधिकरण की पहली पैरा लीगल वॉलंटियर बन गई थी और ट्रिब्यूनल की लोक अदालत की नामित सदस्य भी थी, ठीक है। तो एमपी में नियुक्त किया गया है। क्वेश्चन फिफ्थ है हमारा, एक रिपोर्ट के अनुसार सोने के भंडार में भारत का कौन सा स्थान है? देखिए दोस्तों, वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार वर्तमान में 607 टन के साथ, ठीक है, 607 टन के साथ भारत एक ग्यारहवां सबसे बड़ा सोने का भंडार वाला देश है, ग्यारहवां, ठीक है। और देखिए अमेरिका जो है पहले स्थान पर है, फर्स्ट नंबर पर है अमेरिका, जिसके पास आठ हज़ार एक सौ तैंतीस दशमलव पाँच टन के सोने के भंडार हैं। इसके बाद है जर्मनी, ठीक है, जर्मनी है तीन हज़ार तीन सौ उनहत्तर, डबल थ्री सिक्स नाइन। उसके पास टन है, फ़र्स्ट नंबर पर अमेरिका, सेकंड नंबर पर जर्मनी। आपको बता दें कि इटली और फ्रांस चौबीस सौ टन से थोड़ा अधिक के भंडार के साथ शीर्ष पाँच की सूची में शामिल है। और उसमें अगर बात करें भारत की, इंडिया की रैंक तो भारत जो है 607 टन के साथ ग्यारहवें नंबर पर है, ठीक है, वर्ल्ड में। वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार। चलिए, अगला क्वेश्चन है हमारा, साहित्य के लिए प्रतिष्ठित कुसुमाग्रज राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए किसे चुना गया? वेद राही को, ठीक है, ऑप्शन ए, वेद राही को। देखिए, फ़िल्म निर्देशक और उपन्यासकार वेद राही को साहित्य के प्रतिष्ठित कुसुमाग्रज राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया है। आपको बता दें कि यह पुरस्कार महाराष्ट्र के नासिक में यशवंतराव चव्हाण महाराष्ट्र मुक्त विश्वविद्यालय द्वारा स्थापित किया गया था। देखिए, जो वेद राही ने डोगरी भाषा में सात उपन्यास लिखे हैं और उन्नीस सौ तिरासी में उनके डोगरी उपन्यास आले के लिए, आले के लिए उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था, ठीक, आले, इसके लिए इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। और इस पुरस्कार की स्थापना की गई थी नासिक में यशवंत राव चव्हाण महाराष्ट्र मुक्त विश्वविद्यालय, ठीक है, ओपन यूनिवर्सिटी। तो साहित्य के लिए प्रतिष्ठित कुसुमाग्रज राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए किसे चुना गया? वेदा राही, ठीक है, वेद राही, सॉरी वेद राही। दोस्तों, वीडियो शेयर जरूर किया करें आप लोग, आज आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करें सभी मित्रों के साथ। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, दस दिवसीय अफ्रीका भारत संयुक्त से क्षेत्र प्रशिक्षण अभ्यास में कितने अफ्रीकी राष्ट्र भाग लेंगे? सिक्सटीन। देखिए, भारतीय सेना और सोलह अफ्रीकी देशों के बीच दस दिवसीय अफ्रीका भारत संयुक्त क्षेत्र प्रशिक्षण अभ्यास ये 18 से 27 मार्च 2019 तक आयोजित किया जाएगा। और ये अभ्यास कहाँ पे होगा? पुणे, महाराष्ट्र में आयोजित किया जाएगा। और इसका उद्देश्य क्या है इस अभ्यास का? तो संयुक्त राष्ट्र घोषणा पत्र के तहत मानवीय खदान सहायता और संयुक्त शांति अभियानों में भाग लेने वाले प्रतियोगियों को प्रशिक्षित करना, ठीक है। तो 10 दिवसीय अफ्रीका भारत संयुक्त क्षेत्र प्रशिक्षण अभ्यास कितने अफ्रीकी राष्ट्र भाग लेंगे इसमें? Sixteen, option D. Question number eight दोस्तों, मार्च 2019 में पहले ब्रिक्स शेरपा की बैठक कहाँ संपन्न हुई है? ब्राज़ील में, ऑप्शन ए। देखिए, आपको बता दें दोस्तों, ब्राज़ील की अध्यक्षता में पहली ब्रिक्स शेरपा बैठक 15 मार्च को ब्राज़ील के कुर्टिबा में संपन्न हुई है, ठीक है, ब्राज़ील के कुर्टिबा, ठीक है, कुर्टिबा। और आपको बता दें विदेश मंत्रालय में आर्थिक संबंधों के सचिव टी एस तिरुमूर्ति ने दो दिवसीय बैठक में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किया है और ब्राज़ील ने अपनी अध्यक्षता में ब्रिक्स के लिए आतंकवाद की पहचान प्राथमिकता वालों में से क्षेत्रों में से जो इसमें की है। तो मार्च 2019 में ब्रिक्स शेरपा बैठक कहाँ संपन्न हुई? ब्राज़ील के कुर्टिबा में, ठीक है।
क्वेश्चन नाइन्थ मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कृषि वैज्ञानिक भर्ती बोर्ड का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? कृषि वैज्ञानिक भर्ती बोर्ड का नया अध्यक्ष बनाया गया दोस्तों आदित्य कुमार मिश्रा को। देखिए, पशु चिकित्सा प्रोफेसर और जीबी कृषि विश्वविद्यालय के पूर्व कुलपति आदित्य कुमार मिश्रा को कृषि वैज्ञानिक भर्ती बोर्ड का नया अध्यक्ष चेयरमैन नियुक्त किया गया है और वह पाँच जनवरी 2022 तक इस पद पर रहेंगे। ठीक है, मार्च 2019 में भारतीय मंडप का उद्घाटन कहाँ किया गया? लंदन में, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, 12 मार्च को लंदन पुस्तक मेले में भारतीय मंडप का उद्घाटन हुआ और यह मेला लंदन ओलंपिया में 12 से 14 मार्च तक आयोजित किया जाता है और भारतीय मंडप में महात्मा गांधी की 150वीं जयंती पर विशेष ध्यान दिया गया और यह मेला महात्मा गांधी के एकत्रित कार्यों के डिजिटल संस्करण को प्रदर्शित करता है। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। लास्ट वीडियो मैंने क्वेश्चन पूछा था, राष्ट्रमंडल युवा पुरस्कार के विजेता किसे चुना गया है? पद्मनाभन गोपाल को, ऑप्शन सी करेक्ट था। सभी स्टूडेंट राइट आंसर दिया था और काफ़ी डिटेल में लिखा था। ठीक है, अब देख लेते हैं आज का हमारा सवाल क्या है। आज का सवाल है, डीडी महिला किसान पुरस्कार का पहला पुरस्कार किसने जीता है? फटाफट इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। दोस्तों प्लीज़ वीडियो शेयर जरूर करें, प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और आपने अगर कल की वीडियो सोलह मार्च की नहीं देखी, सॉरी सत्रह मार्च की नहीं देखी है तो जस्ट यहाँ पे आएगी, जरूर देख लें डेली। और मॉर्निंग में आप करेंट अफेयर्स जरूर देखा करें पंद्रह मिनट का समय निकाल कर। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, आप स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें, पढ़ते रहें। ऑल द बेस्ट। जय हिंद, जय भारत।